नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, ये मेरे चैनल पे जो इयर ट्रेनिंग क्विज के वीडियोज अपलोड होते आये हैं, ये काफी हद तक पॉपिलर हुए हैं, इससे कई संगीत प्रेमियों ने लाब उठाया है, कई संगीत प्रेमियों ने useful suggestions भी दिये हुए हैं, मैं उनसे धन्यवाद कहना चाता हूँ, ये वीडियोज एक सीरीज में बनते आये हुए हैं, अब वक्त आया है, कोमल स्वरों की पहचान करने में भी जो वीडियोज मदद कर सके, ऐसे वीडियोज अपलोड करना, तो आज से इन वीडियोज में आपको कोमल स्वर भी शामि किये जाएंगे, कोमल और शुद्ध स्वरों का अंतर समझने के लिए, पहले मैं आपको एक exercise सुनाता हूँ, जिसे आप ठीक तरह से सुनीगे, इस exercise में, मैं सा के साथ किसी और स्वर की जोड़ी लूँगा, लेकिन वो स्वर के दोनों स्वर लगेंगे, For example, सा और रे जब लूँगा, तो मैं पहले सा रे कोमल लूँगा, बाद में सा रे शुद्ध लूँगा, और तीसरे पैच में रे शुद्ध, रे कोमल और सा लूँगा, आपको समझ में आही जाएगा, तो सुनिए, इस exercise को मैं सफेग एक याने C scale में कर रहा हूँ, इस scale क को नाचरल स्केल कहा जाता है, और अपने एर ट्रेनिंग क्विस के सारे सुर्व इसी scale में दिये गए हैं, कोई भी अभ्यास करने से पहले, सा को ठीक तरह से लगाना जरूरी है, ये exercise सुनिए, ये रे कोमल है, ये रे शुद्ध है, अब गो, ये रे कोमल है, ये रे शुद्ध है, अब मौ, मौस्वर तीवर होता है, ये पहला शुद्ध है, ये तीवर है, अब पो, पो ना कोमल होता है, ना तीवर होता है, अब धो, ये कोमल धो है, ये शुद्ध धो है, अब नी, ये कोमल नी है, ये शुद्ध नी है, अब सा और तारसब तक का सा, सा कभी कोमल नहीं होता, ना कभी तीवर होता है, सा, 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 ये हुए, आज से आप आओगे, ये इयर ट्रेनिंग वीडियो में, किसी कोमल स्वर को भी शामिल किया गया है, इन सुरों को पहचाने की कोशिश कीजिए, आपने तर्प की जरूर होगी, आज की साउंड फ्रिक्वेंसी मूव्मेंट है, इन साउंड फ्रिक्वेंसी पर, अब मूव्मेंट पहचानिये, इन साउंड पहचानिये, या आप ये movement पहचान पाएं ये movement है इस पैच में रे और ध कोमल लगे हुए हैं इस वीडियो के बारे में या संगीत अभ्यास के बारे में आपको कोई मुश्किल हो तो आप मुझे कभी भी मेरे mobile number 88791-83901 पर फोन कर सकते हो मैं आपके doubts clear करने की जरूर कोशिश करूँगा